नमस्कार दोस्तों, मैं आकांक्षा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल the study zone में। आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास टू के इंग्लिश का first chapter the little duckling. तो चलिए बिना किसी देरी के अपना पहला चैप्टर स्टार्ट करते हैं। The little duckling. Duckling बतख के बच्चे को कहा जाता है। Ducky was a little duckling. Ducky एक छोटा सा बच्चा है, बतख का एक छोटा सा बच्चा है Ducky. One day she was going for a swim. On her way she saw a sparrow. एक दिन वह तैरने के लिए जा रही थी, रास्ते में उसने एक गौरैया देखा। स्पैरो को गौरैया, स्पैरो का मतलब गौरैया होता है। Ducky looked up at the sparrow. Ducky ने ऊपर गौरैया को देखा। I wish I could sit up there. काश मैं वहां बैठ सकती। छोटी सी डकी गौरैया को देखकर बोलती है, काश मैं वहां ऊपर बैठ सकती। You need strong feet like mine. Do you have strong feet? गौरैया बोलती है, तुम्हें मेरी तरह, मेरे जैसे मजबूत पैरों की जरूरत है। क्या तुम्हारे पैर मजबूत हैं? Ducky looked down at her feet. Ducky ने नीचे अपने पैरों की तरफ देखा। I can not sit on a tree. मैं पेड़ पर नहीं बैठ सकती। डकी अपने पैरों को देखकर बोलती है, मैं पेड़ पर नहीं बैठ सकती। Ducky walked on. डकी आगे बढ़ी। She came to an open field. वह एक खुले मैदान में आ गई। She saw a rabbit hopping. उसने एक खरगोश को कूदते हुए देखा। Hoppity hop, hop hop hop. I wish I could hop like you. काश मैं तुम्हारी तरह कूद सकती। You need long feet to hop. Do you have long feet? तुम्हें कूदने के लिए लंबे पैरों की जरूरत है। क्या तुम्हारे पास लंबे पैर हैं? Ducky looked down at her feet. Ducky ने अपने पैरों की तरफ देखा। No, my feet are very short. I can not hop like you. नहीं, मेरे पैर बहुत छोटे हैं, मैं तुम्हारी तरह नहीं कूद सकती। Ducky walked on. डकी आगे बढ़ी। She reached a farm. वह एक खेत में पहुंची। फार्म उस प्लेस को भी कहा जाता है जहाँ पे मुर्गियां होती हैं। तो वह एक खेत में पहुंची। She saw a hen scratching the ground for worms. Cluck cluck. उसने एक मुर्गी को कीड़े के लिए जमीन खुरचते देखा।
स्क्रैच, स्क्रैच का मतलब खरोचना होता है। I wish I could scratch for worms. काश मैं कीड़े के लिए खरोच सकती। I use my sharp claws to scratch. हिन बोलती है, मुर्गी बोलती है, मैं खरोचने के लिए अपने तेज पंजों का इस्तेमाल करती हूँ। Do you have sharp claws? क्या तुम्हारे पास तेज पंजे हैं? Ducky looked down at her feet. Ducky ने अपने पैरों की तरफ देखा। No, I don't have sharp claws. नहीं, मेरे पास तेज पंजे नहीं हैं। I can not scratch for worms. मैं कीड़ों के लिए नहीं खरोच सकती। Ducky walked on. डकी आगे बढ़ी। She saw Mama duck swimming in the pond. उसने देखा कि उसकी जो माँ है वो तालाब में तैर रही है। I wish I could swim like you. काश मैं आपके जैसा तैर सकती। Quack quack, come in and try. Mama duck बोलती है क्वैक क्वैक। उसकी माँ बोलती है अंदर आओ और कोशिश करो। Ducky went into the water. She started to swim. Ducky पानी में चली गई और वो तैरने लगी। Quack quack, this is fun. My flat feet are so good. ये मजेदार है, मेरे फ्लैट पैर बहुत अच्छे हैं। फ्लैट का मतलब होता है चपटा, तो अ, समतल जो जमीन के बराबर हो उसी को फ्लैट बोलते हैं। तो डकी बोलती है कि ये तो बहुत मजेदार है, मेरे फ्लैट फीट मुझे बहुत पसंद है, मुझे बहुत अच्छे लगे मेरे flat feet. A sparrow can not swim, I can. और फिर डकी खुशी से बोलने लगती है कि एक गौरैया नहीं तैर सकती, मैं तैर सकती हूँ। A rabbit can not swim, I can. एक खरगोश नहीं तैर सकता, मैं तैर सकती हूँ। A hen can not swim, I can. एक मुर्गी नहीं तैर सकती, मैं तैर सकती हूँ। I like my feet, quack quack. मुझे मेरे पैर पसंद हैं, क्वैक क्वैक। तो इस कहानी में हमने देखा कि छोटी सी डकी को जब नहीं पता था कि वो क्या कर सकती है, तो वो जब भी किसी को देखती तो सोचने लगती कि काश मैं भी वो काम कर पाती। और जब बाद में उसे पता चलता है कि वो पानी में तैर सकती है तो डकी बहुत खुश हो जाती है। इसी तरह हर इंसान हो या जानवर, हर किसी के पास अपना एक टैलेंट होता है। जैसे कि कोई ड्राइंग अच्छा करता है तो कोई पढ़ने में अच्छा होता है, तो कोई खेलने में अच्छा होता है। अगर हम दूसरे के टैलेंट को देखकर उसके जैसा बनना चाहेंगे तो हमेशा दुखी होंगे, जैसे कि डकी हो रही थी। इसीलिए हमें दूसरों पर कम और अपने आप पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। आइए इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को देखते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन है where was Ducky going? Ducky कहाँ जा रही थी? Ducky was going for a swim. Ducky तैरने के लिए जा रही थी। What was the rabbit doing? खरगोश क्या कर रहा था? The rabbit was hopping. खरगोश कूद रहा था। Where was the hen? मुर्गी कहाँ थी? The hen was in a farm. मुर्गी जो थी एक खेत में थी। What was mama duck doing? Mama duck क्या कर रही थी? Mama duck was swimming in the pond. Mama duck जो थी वो तालाब में तैर रही थी। फिफ्थ क्वेश्चन है नेम थ्री एनिमल्स। तीन जानवर के नाम बताएं। Ducky met on the way to the pond, जिससे डकी रास्ते में तालाब जाते समय रास्ते में मिली थी। तो कौन थे तीन जानवर? पहला तो स्पैरो, पहला गोरैया से मिली थी, उसके बाद खरगोश यानी कि रैबिट से मिली थी और तीसरा था हेन। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Jai Hind, Jai Bharat.